Hello friends, तो कैसे आप लोग? आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज के इस वीडियो में हम लोग नेक्स्ट पार्ट करेंगे neetusingh vocab के बुक की, ठीक है। तो ये पार्ट, अ, 6 होगा। इसके पहले मैंने इस वीडियो के, इस सीरीज के पार्ट 5 कंप्लीट करा दिए हैं। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका मैंने, अ, लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। आपके आगामी SSC MTS examination 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। इसीलिए मैं आपसे, अ, रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस बार चाहते हैं कि इस मे-, मेरा भी श्योर सिलेक्शन हो जाए, मतलब एमटीएस में एक सीट आपकी पक्की हो जाए, तो आप इस सीरीज़ को अवश्य फॉलो कीजिए। मेरा विश्वास है कि आपका, आपके एग्जामिनेशन में इस सीरीज़ से काफ़ी सारे, अ, क्वेश्चन और काफ़ी सारे कंसेप्ट आपको डायरेक्ट सीखने को मिलेंगे, ठीक है। और आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी अच्छा स्कोर करने में ये सीरीज आपको मदद करेगा, ठीक है। तो और दूसरी बात, अ, इस सीरीज़ के साथ साथ मैंने जीके का भी एक सीरीज, अ, स्टार्ट कर दिया है, जो कि आप, क्योंकि आपको पता होगा जीके के, अ, 75 क्वेश्चन और इंग्लिश के 75 क्वेश्चन, और दोनों से ही आपकी मेरिट बनने वाली है। तो इसीलिए मैंने दोनों पर, अ, अ, सीरीज चला रखा है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसे इसी चैनल पे, ठीक है, नेक्स्ट Dose wallah पर जाएँ और वहाँ पे, वहाँ पे इसको देख सकते हैं, ठीक है, और अपना स्कोर इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ कोट सुनाना चाहता हूँ ताकि आपकी मोटिवेशन का लेवल बना रहे। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। दोस्तों, भले ही इस मतलब एमटीएस में इतने सारे फॉर्म गिरे हैं, मतलब मेरे, मेरे हिसाब से पैंतीस, अ, लाख प्लस फॉर्म, ये चालीस पा सकते हैं दोस्तों, चालीस प्लस फॉर्म, चालीस लाख फॉर्म भले, भले ही भरे गए होंगे, लेकिन आपको डरना नहीं है। आप इस युद्ध के मैदान में डर गए तो फिर आप बहादुर नहीं। इसीलिए आपकी, आपको अपने देखना है कि मेरे में क्या कमी रह गई है, क्या कमी रह गई कि मैं, मैं आज तक सेलेक्ट नहीं हुआ, ठीक है। और उस, और अगर, अगर आप दोस्तों आपको मोटिवेशन चाहिए ना, तो मोटिवेशन के लिए कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। बस अपनी आंखें बंद कीजिए और अपने माँ बाप का सपना, माँ बाप का चेहरा अपने सामने देखने का प्रयास कीजिए। बस उससे बड़ा मोटिवेशन आपके लाइफ में और कुछ नहीं हो सकता है। जब भी आपको पढ़ने का मन नहीं करता दोस्तों, कभी भी आप थोड़ा सा आप बोरिंग फील करें, ठीक है, या अपने आप को डीमोटिवेट फील करें, तो एक बार अपनी आंखें बंद करके अपने माँ, अपने माँ बाप का चेहरा ज़रूर याद कीजिएगा पूरे दिल से। उस वक्त आपको लगेगा कि दुनिया में इससे बड़ा मोटिवेशन और कोई चीज़ नहीं है। मतलब जो माँ बाप आपके लिए राह देख रहे हैं, मेरा बेटा कब सेलेक्ट होकर आएगा और बोलेगा कि यस पापा मम्मी मैं सेलेक्ट हो गया, मैं सरकारी जॉब में सेलेक्ट हो गया। तो वो चीज़ कब मिलेगी उससे, इसीलिए आपको, आपको प्रयास उस, उस दिन के लिए करना है, ठीक है।
और दोस्तों ऐसा बात नहीं है, सफलता सबको मिलती है, ठीक है। आप उस पर काम कीजिए, अपने कमियों को देखिए, ठीक है, क्योंकि जित-, जितने भी बड़े-बड़े महापुरुष हुए हैं या बड़े-बड़े पर्सनैलिटी आप देखिएगा, सबने असफलता को फेस किया है, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपने कमी को देखा, उसे इम्प्रूव करा और आज लाइफ में वो का, का, काफ़ी अच्छे मुकाम पे पहुंच चुके हैं। तो इसीलिए आपको भी वही काम करना है, आप डरिए नहीं, अपने आप अंदर कॉन्फिडेंस रखिए, ठीक है, आप जरूर सफल होंगे, ठीक है, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। तो ठीक है, चलिए हम इस सीरीज को शुरू करते हैं, आ, आगे बढ़ाते हैं। आज हम लोग करेंगे फ्रेजेस करेंगे, ठीक है, चलिए इसको शुरू करते हैं। देखिए पहला आपका एचिस हिल्स, मतलब क्या दोस्तों, कमज़ोर पक्ष, स्मॉल बट फैटल वीकनेस। अगला है ऐड फ्यूल टू फायर, मतलब आग में घी डालना, आप सुना होगा आग में घी डालना, ठीक है, to make a matter worse. अगला है एन आर्म चेयर जॉब, मतलब क्या हो गया, आसानी एवं अच्छी आय, ठीक है, मतलब आर्म मतलब जॉब क्या हो गया, ऐसी नौकरी जिसमें आप आराम से बैठ रहे हैं, अच्छे से सैलरी आ रही है, अच्छे से आप इजीली सब काम कर पा रहे हैं। और ये दोस्तों ये कौन होती है, इसी को बोलते हैं हम लोग सरकारी नौकरी। आपने देखा होगा दोस्तों कोविड में इतने सारे लोग परेशान हुए जो जिन्होंने प्राइवेट जॉब कर रखी है, लेकिन जिनका जिनका सरकारी नौकरी था उन्होंने क्या किया, घर पे आके बैठ गए, सब काम वगैरह सब सब कुछ बंद हो गया था, और बट उनकी सैलरी क्या, सैलरी उनको कंटिन्यू मिलती रही, तो कुछ नहीं है, बस घर पे बैठे हुए और सैलरी मंथली आ रही है, तो इससे आराम की नौकरी क्या होगी, तो उसको बोलेंगे an arm chair job. Job था वो एन आर्म चेयर जॉब था, क्योंकि उसमें गुड इनकम ही होता है और काम का प्रेशर भी थोड़ा सा रहता है, बट आप उसे मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि क्या है कि सरकारी जॉब में हमारा लाइफ सिक्योर होता है, जबकि प्राइवेट में कुछ नहीं है, आज है कल नहीं है, ठीक है। इसीलिए तो हम लोग, हम, इसलिए दोस्तों हम लोग लड़ रहे हैं इसके लिए कि हम हमारा भी गवर्नमेंट जॉब लग जाए, ठीक है। अगला है एन एक्स टू ग्रिंड, मतलब स्वार्थ से भरा उद्देश्य, ऐसा उद्देश्य जिसमें स्वार्थ हो, ठीक है। जैसे जैसे दोस्तों आपने देखा होगा कि कोई दोस्त आपसे दोस्ती करता है तो ऐसा नहीं कि वो ऐसे आजकल तो बहुत ऐसे कम दोस्त मिलेंगे जो जो निस्वार्थ भाव से आपसे आपसे दोस्ती करते हैं, आपसे दोस्ती निभाते हैं। बाकी सबके पास कोई ना कोई एक उद्देश्य होता है कि मैं इसे दोस्ती कर रहा हूँ तो या या तो ये मुझसे पढ़ने में तेज़ है तो मैं इसे कुछ सीखूँगा, ठीक है, या इससे कुछ लूँगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उसके मन में जो है आपसे स्वार्थ की भावना होती है, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं एन एक्स टू ग्रिंड, ठीक है, स्वार्थ से भरा उद्देश्य। अगला है एन आयरन ईल, मतलब होता है दृढ़ इच्छा शक्ति, स्ट्रॉन्ग will power. दोस्तों अगर हम लाइफ में सफल होना चाहते हैं ना, अगर हम लाइफ में एग्जाम निकालना चाहते हैं, एग्जामिनेशन को क्रैक करना चाहते हैं, उसमें सफल होना चाहते हैं, तो हमारे पास एक दृढ़ इच्छा शक्ति होना चाहिए, एक आयरन will power होना चाहिए, ठीक है। यही स्ट्रॉन्ग will power है जो हमें लाइफ में सफलता के सीट तक जाता है, ठीक है। अगला हमारा एन ओल्ड ओल्ड फ्लेम मतलब पुराना प्यार। देखिए ओल्ड मतलब पुराना, फ्लेम मतलब वही, तो पुराना मतलब a person with whom who had a romantic relationship in the past, मतलब आप जैसे किसी का कोई रिलेशनशिप है पास्ट का, वो बहुत पुराना हो गया, तो उसको याद कर रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे, एन ओल्ड ओल्ड फ्लेम। क्या बोलेंगे, एन ओल्ड फ्लेम। चलिए अगला हमारा है an old head on young shoulders, मतलब अपनी उम्र से ज़्यादा समझदार होना, ठीक है। तो अब देखिए क्या है कि शोल्डर क्या है, शोल्डर यंग है, लेकिन यंग शोल्डर पे आपने जितनी पुरानी जिम्मेदारी, जितनी ओल्ड हीट है, उस सबको रख दिया। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप, अगर आपने उसको संभाल लिया तो आपको कहा जाएगा कि यार ये तो अपने उम्र से भी ज़रा समझदार निकला। मतलब a child और young persons who thinks and talks like and another older person की तरह आप सोचें, उसका तरह व्यवहार करें, तो उसको बोलेंगे अपनी उम्र से उम्र से ज़्यादा समझदार होना, अर्थात an old head on young shoulders. अगला वर्ड है हमारा एन ओलिव ब्रांच, मतलब वाइट फ्लैग, शांति निवेदन, पीस रिक्वेस्ट, ठीक है। अगला हमारा एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, झगड़े के कारण, मैटर डिस्कॉर्ड। दोस्तों अब इसको कैसे याद कीजिएगा, देखिए दो लड़के थे, दोनों ने एप्पल लाया, दोनों ने एक एप्पल लाया, मम्मी ने एक एप्पल दिया कि जाओ बेटा लेकर खा लो दोनों, और दो भाई थे, अब दोनों झगड़ने लगी कि मैं खाऊंगा, फिर वो बोला नहीं मैं खाऊंगा, तो क्या हुआ, वो झगड़े के कारण हो रहा है, एप्पल एक ही है लेकिन खाने वाला दो आदमी है, तो उसको बोलेंगे मैटर ऑफ डिस्प्यूट। तो बाद में मम्मी जब मम्मी ने सुना तो उन्होंने मम्मी में आई और तुरंत उसको क्या किया, दो पार्ट में चाकू से काट दिया, बस हो गया। तो जो एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड पहले हो रहा था वो क्या खत्म हो गया, तो मतलब जो झगड़े का कारण था वो क्या हो गया, खत्म हो गया, ठीक है। तो इसको बोलेंगे apple of discord, matter of dispute. दोस्तों मैंने इस यहाँ पे कुछ कहानी बनाकर आपको बता रहा हूँ ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे, क्योंकि आपको इस बार एग्जामिनेशन में फोड़ना है किसी हालत में, SSC MTS में एक सिलेक्शन लेना ही लेना है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला है एप्पल ऑफ वंस आई, मतलब दुलारा प्यारा, ठीक है। अब देखिए वेरी लेवल डियरेस्ट वन, तो इसका मतलब क्या हो गया, बहुत दुलारा। जैसे आपने आपने सुना होगा कि माँ जो है ना अपने बेटे को, बेटे के लिए हमेशा एप्पल ऑफ वंस आई मानती है, अपने मतलब एक आँख का सेव मानती है। क्यों, बहुत प्यारा, मतलब कुछ भी हो जाए लेकिन माँ जो है ना इस दुनिया की सबसे बड़ी गिफ्ट है, गॉड का द्वारा दिया हुआ। इसीलिए आपको हमेशा अपने माँ माँ बाप माँ बाप का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि अगर आप लाइफ में आज जहाँ भी हैं या जहाँ भी या अपना आ, वहाँ तक पहुँचने में अपने माँ बाप का सबसे बड़ा योगदान है, ठीक है। इसीलिए हमें उनका हमेशा रिक्वेस्ट करना चाहिए। अगर आपने माँ बाप का आदर सम्मान नहीं किया तो फिर आप लाइफ में दोस्तों कभी भी सफल हो सकते हैं, क्योंकि वो क्या है, वो आपको, वो मतलब वो हमको हमेशा अपने एप्पल्स, अपने आँख का सेब मानती है, एप्पल ऑफ वंस आई मानती है, ठीक है, मतलब आपसे बहुत प्यार करती है, डीयरेस्ट वन, वेरी लवेबल। तो इसीलिए आपको वो करना पड़ेगा, उतना तो आप कर सकते हैं ना दोस्तों, जिन्होंने आपको इस पृथ्वी पर इस, इस दुनिया में लाया, उसके लिए तो आप रिक्वेस्ट, आप हमेशा मतलब कोई भी बात है उनको, उनको डांटिए नहीं, उनसे रिक्वेस्ट करके बोलिए, ठीक है, और हमेशा प्रेम से बोलिए। नेक्स्ट हमारा वर्ड है दोस्तों एट अ लॉस, मतलब अगला वर्ड है एप्पल पाई ऑर्डर, मतलब बिल्कुल ठीक हालत में अपने एप्पल खरीद के लाया, उसको एकदम जैसे पाई होता है ना पाई, उसके फॉर्मेट में आपने जो देखा होगा, आप जब, आप जब जाते हैं दुकान पे एप्पल खरीदने, जो फल वाला होता है ना, उसको एप्पल को एक अरेंज में, एक अरेंजमेंट मतलब ऐसा करके रखता है अरेंजमेंट कि आपको देखेगा, दिखेगा कि एकदम ये सर्कल की तरह बना दिया, मतलब वो पाई की तरह बना के उसी ऑर्डर में बना के रखता है, बिल्कुल ठीक हालत में रखता है कि जब भी आप देखें उसको तो अच्छा लगे, मतलब इन, इन गुड कंडीशन, और आपको लगे कि भाई ये सिर्फ अच्छा है, ठीक है, उसको हम, उसको मुझे खरीदना चाहिए। आप जाते हैं उसको बाई करते हैं और खाते हैं। तो एप्पल पाई ऑर्डर मतलब आप जब भी दुकान में जाएंगे तो जो, जो फल वाला होगा वो एप्पल को एक ऑर्डर में रखता है, मतलब गोल गोल करके, वही पाई के मतलब पाई, पाई फॉर्मेट में उसको क्या करता है, अच्छे से बना के रखता है, सजा के रखता है, ताकि आपको अच्छा लगे और आप, आप जाकर उसको खरीदें, ठीक है। तो ये हो गया एप्पल पाई ऑर्डर, मतलब बिल्कुल ठीक हालत में, इन गुड कंडीशन। अगला वर्ड है एट अ लॉस, ठीक है, निर्णय न ले पाना, मतलब सोचिए आप कोई बहुत बड़े बिजनेस किए हैं, ठीक है, और आपको लॉस चला गया, आप अचानक आपको पता चला कि यार इतने बिजनेस में हमें इतने, इतने का लॉस चला गया, प्रॉफिट हुआ ही नहीं, तो आप क्या करेंगे वहाँ पे अचानक आपको लगे, आपको अचानक कुछ नहीं सूझेगा कि मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ, मतलब आप उसमें कंफ्यूज हैं, आप निर्णय, आप अपना निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, तो इसको बोलेंगे एट अ लॉस। जब आदमी लॉस में जाता है ना दोस्तों, तो, तो उसमें भयंकर कंफ्यूज होता है, उसको बोलते हैं निर्णय न ले न ले पाना। To be unable to decide कि क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि वो क्या है उसको लॉस हुआ है भाई, तो लॉस हुआ है तो क्या करेगा, कंफ्यूज होगा ही, ठीक है। अगला हमारा एट अ पिंच, मतलब दोस्तों क्या होता है, समस्या, समस्या में होना, to in a trouble, in a bad situation, ठीक है। अगला हमारा एट, एट आर्म्स लेंथ, मतलब दूर रखना, दोस्ती न रखना, ठीक है, to avoid to avoid become too friendly, सही बात है दोस्तों। अगर आपको इस, इस, इस माहौल में, जिस माहौल आजकल चल रहा है, सब सफल होना है तो आपको एट आर्म्स लेंथ बना के रखना ही होगा, कुछ दूरी बना के रखना दोस्तों से, क्योंकि देखिए अगर दोस्ती सच्ची निकली तब तो आपको फ़ायदा होगा, अगर दोस्त आपसे क्या हुआ, अगर आपसे क्या किसी स्वार्थ के लिए जुड़ता है तो उससे वो उससे आपको लॉस हो सकता है। और दोस्तों आपने देखा होगा स्कूलों में हम लोग क्या करते हैं, स्कूल में जब प्रेयर होती है ना, उसमें उसमें सर बोलते हैं कि एक हाथ की दूरी ले लो, मतलब एट आर्म्स लेंथ करके बोलते हैं, दूर दूरी बनाए रखना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं एट आर्म्स लेंथ, मतलब दू, दूर, दूर रखना, मतलब दूरी बनाए रखना, तो उससे आप इसको याद कर सकते हैं। अगला हमारा एट डाइजेस्ट राउंड, मतलब दोस्तों क्या होता है, कट्टर दुश्मनी होना, ठीक है, टू हैव बिटर इनमिटी, ठीक है।
अगला वर्ड हमारा एट ईज, मतलब बहुत आसान, चिंता, टू फ्री फ्रॉम पेन, मतलब क्या होता है, अगर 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 आप जैसे स्टडी कर रहे हैं, अगर आप क्या हैं, चिंता रहित हैं, फ्री हैं, free from pain and anxiety, तो आपकी स्टडी अच्छी होगी और आप एग्जामिनेशन में अच्छे परफॉर्मेंस करेंगे। इसे बोलता है कि हमेशा चिंता होना चाहिए आपको, हमेशा कर्म करना दोस्तों, फल की चिंता नहीं करनी, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने, ने भी महाभारत में अर्जुन से बोला है कि पार्थ तुम केवल कर्म करो, ठीक है, फल की चिंता मत करो, क्योंकि फल तुम्हारे हाथ में नहीं है, और जो हमारे हाथ में नहीं है दोस्तों उसको सोच के अपना टाइम क्यों बर्बाद करेंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप कर्मयोगी बनिए, ठीक है, अपने कर्म फोकस कीजिए, क्योंकि जब हमारा कर्म अच्छा होगा, अगर हम अच्छे से मेहनत करेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे, अगर तैयारी मेरी अच्छे अच्छे लेवल की होगी, तो ऑब्वियसली बात है दोस्तों हमारा एग्जाम निकलेगा और हम सेलेक्ट होकर रहेंगे। इसीलिए एट ईज, हमेशा एट ईज बनने का प्रयास कीजिए, चिंता रहित होइए, ठीक है। चिंता दोस्तों क्यों होती है? क्योंकि हमको लगता है कि अगर मेरा एग्जाम नहीं निकला तो फिर क्या होगा, मार्क्स नहीं आया तो क्या होगा, समाज को क्या जवाब देंगे, घर वालों को क्या जवाब देंगे, तो वो सब चिंता उसी से होती है, ठीक है। तो वो चिंता नहीं करनी है आपको, एट ईज़ रहना है, ठीक है। तो इससे आपको अच्छे से याद हो गया होगा। अगला है एट वंस फिंगर्स टिप्स, मतलब पूर्ण जानकारी होना, मतलब आपकी पूरे फिंगर्स की टिप्स मालूम है, पांचों फिंगर की, मतलब आप क्या है, पूर्ण जानकार है, टू हैव कंप्लीट नॉलेज, ठीक है। अगला है at at one's wits end, मतलब उलझन में। आप सोचिए विट्स मतलब होता है बुद्धि, आपकी जो बुद्धि थी, एक एक बुद्धि थी वो भी क्या हो गई, खत्म हो गई, एंड हो गई, मतलब आप उलझन में हैं, क्या करें क्या नहीं, पजल हैं, कंफ्यूज्ड हैं, परप्लेक्स्ड हैं, ठीक है। उसको बोलेंगे एट वंस विट्स एंड। हमारा, हमारा, मेरे पास एक बुद्धि थी वो भी एक समय खत्म हो गई, तो हम लोग क्या हो गए, हम लोग उलझन में हो गए, ठीक है। अगला वर्ड है एट सिक्स एंड सेवेंथ, मतलब अस्त व्यस्त। सोचिए मतलब छः और सात होना इन डिसऑर्डर। अब दोस्तों देखिए तो अगर आप देखिएगा नंबर को ना छः और सात, तो कुछ अजीब आपको देखिए देखने मिलेगा नंबर, मतलब ये इसका जो बनावट है ना, स्ट्रक्चर है, वो कुछ अजीब तरह का है, और उसको साथ ला दीजिए तो छः सिक्स सेवन सेवन मतलब उसको लगता है कि ये क्या है, अस्त व्यस्त पूरा हो गया ये ऑर्डर में। जैसे आप देखिए अगर आप रखते हैं इलेवन रखें, इलेवन क्या है, इलेवन क्या है, ऑर्डर में है, ठीक है। जैसे बाईस, ये क्या है, ऑर्डर में है, लेकिन सिक्स सेवन क्या है, ऑर्डर में नहीं है, कुछ अजीब नहीं दिख रहा है, ऐसे निकल गया, ऐसे निकल गया है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं एट सिक्स सेवन, मतलब अस्त व्यस्त हो गया है, इसको हम बढ़िया से हम लोग क्या इसको ऑर्डर में नहीं रखें, मतलब डिसऑर्डर है। अगला है एट अ स्टेक, मतलब दांव पर, एट रिस्क और इंश्योर, रिस्क लेना मतलब दांव पर, सही बात है। एट अ इलेवेंथ आवर, देखिए अब अंतिम समय में, मतलब आप सोचिए जब ट्वेल्व आ रहा है तो क्या होता है, समय हमारा खत्म होता है, आपने घड़ी में देखा हो ना, जब ट्वेल्व, जब बारह बजते हैं उसके बाद क्या होता है, फिर वापस से एक, एक क्या होता है, एक बज जाता है, ठीक है। तो उसमें क्या हो गया, मतलब इलेवेंथ मतलब जब, जब, जब ग्यारह बज रहा था तो वो अंतिम समय था, तो इसलिए बोलते हैं at eleventh hour, at a last moment, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं, हमारा अगला है बैक स्टेयर्स गॉसिप, मतलब नौक-, नौकरों के बीच का गपशप। मतलब क्या है, कुर्सी बैठ गए हैं स्टेयर्स पे, बस गपशप कर रहे हैं, तो क्या है नौकर के बीच गपशप। Talk among servants, unfair talk होता है, इसमें क्या नौकर क्या कोई चीज़ की बात कर रहा है, कोई इंपॉर्टेंट वहाँ पे करंट अफेयर थोड़े वहाँ पे डिस्कस होगा। अगला है हमारा बैड ब्लडेड, मतलब क्या होता है बैड, बैड ब्लड मतलब, बैड ब्लड मतलब शत्रुता, इनमिटी। सोचिए आपके अंदर खून है लेकिन वो खून क्या हो, गर्म जोशी का नहीं है, वो क्या है एक बुराई करने के लिए। तो उसको बोलेंगे आप क्या है, मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जिसके अंदर जो बुरा, बुरा सोच हो, बुरी भावना हो तो किसी के प्रति, तो उसका ब्लड कैसा होगा, बुरा ही होगा, ठीक है, गंदा ही होगा। तो इसीलिए उसको बोलेंगे, मतलब उसका विचार कैसा होगा, गंदा होगा, उसको बोलते हैं बैड ब्लडेड, मतलब शत्रुता, इनमिटी, बिटर रिलेशन। अगला है हमारा बैग एंड बगेज, मतलब बोरिया बिस्तर, बैग भी हो गया साथ में बगेज भी हो गया, तो क्या बोलेंगे, बोरिया बिस्तर बोलेंगे, सिंपल सी बात है। अगला है बेकर्स डोजन, मतलब संख्या में तेरह, ठीक है। अब देखिए डोजन तो हो गया आपका बारह, लेकिन बेकर्स एक और ऐड हो गया, तो क्या बोलेंगे उसको, तेरह हो गया, तो बोलेंगे थर्टीन ही नंबर, आपको, आपको इसको याद कर सकते हैं। अगला हमारा be, be born with a silver spoon in the one's mouth. अब सोचिए कोई व्यक्ति का जन्म हुआ, लेकिन जब जन्म हुआ तो उसके मुंह में क्या था, चांदी का चम्मच है। सोचिए चांदी का, चांदी का चम्मच था, उसका मतलब क्या हुआ। अब सोचिए तो सोचिए दोस्तों किसके घर में चांदी का चम्मच हो सकता है, जो धनी होगा उसी का घर में होगा ना, जो धनी होगा, तो इसीलिए बोले कि धनी परिवार में पैदा होना। दोस्तों आपको इस, अ, इडियम्स को आपको याद नहीं करना है, आपको बस समझना है कि वर्ड्स कर क्या रहा है, इस वर्ड्स का मतलब उद्देश्य क्या है कहने का। क्वेश्चन आपको, क्योंकि मुहावरा आसान करना इतना, इतना मतलब याद करना इतना आसान होता है कि हिंदी में आप तो काफ़ी सारे मुहावरे जानते होंगे, बस उसी को इंग्लिश में चेंज कर दिया गया है, आपको वर्ड्स का मीनिंग समझना है बस, सारा काम हो जाए। नेक्स्ट है be in a driving seat, मतलब सारी जिम्मेदारियाँ का भार उठाना, ब्रिंग ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। नेक्स्ट है बियर the Brunt of, मतलब परिणाम भुगतना, to bear the main parts of something unpleasant, ठीक है, मतलब कुछ ही जल गया उसका बियर मतलब उसको आप परिणाम भुगत रहे हैं, तो यह बियर the Brunt of मतलब परिणाम भुगतना। अगला है बीट अबाउट the bus, मतलब घुमा फिरा कर बातें कर, to talk in a round about, ठीक है, मतलब सी-, सीधे पॉइंट पर नहीं आ रहे हैं आप, वहीं और क्या हो रहे हैं, मतलब बस के चारों तरफ घूम रहे हैं, सेंटर पर नहीं आ रहे हैं, बोलते हैं घुमा फिरा कर बातें करना। अगला हमारा बीट ब्लैक एंड ब्लू, सोचिए किसी व्यक्ति को, अ, इस तरह से पीट देना, ठीक है, कि वो क्या हो जाए, उसका शरीर जो है ना वो पूरा ब्लैक हो जाए। देखते हैं दोस्तों किसी को, अ, अधिक पीट दिया गया तो उसका शरीर क्या होता है, ब्लैक हो जाता है, ब्लैक और ब्लू जाता है, उसको बोलते हैं अधिक पिटाई करना। यहाँ ब्लू का मतलब ब्लड से है, ठीक है, मतलब बीटिंग मर्सीलेसली। नेक्स्ट वर्ड है हमारा बीट हॉलो, मतलब काफ़ी आसानी, ठीक है, to defeat someone easily and किसी को काफ़ी आसानी से बुरी तरह से पराजित करना, ठीक है, मतलब बीट हॉलो बोलेंगे। अगला है हमारा बेक एंड कॉल, मतलब आज्ञा में रहना, ठीक है, मतलब बेक हुआ बजा तुरंत कॉल, कॉल आपने रिसीव किया और तुरंत पहुँच गया, मतलब आप आज्ञा में हैं, ठीक है, ready to obey order instantly, ठीक है। अगला हमारा बेड ऑफ रोजेज, मतलब आनंद से भरपूर। सोचिए दोस्तों, आपको गुलाब का बिछावन दिया गया है, मतलब बेड ऑफ रोजेज, आपको बेड किसका है, गुलाब का है, रोज का है, तो इसका मतलब क्या है, आप, आप बिल्कुल तरह से आनंदित हैं, तभी तो आप जब उस बेड पर सोएँगे तो आप क्या हो जाएँगे, पूरे आनंद से भर जाएँगे, क्योंकि आपको गुलाब का फूल के बीच सोना एक समझ सकते हैं, आपको स्वर्ग, स्वर्ग की तरफ फीलिंग आएगी, ठीक है, मतलब आप आनंद से भरपूर होंगे, ठीक है। इसका मतलब हो गया आपका जो सिचुएशन है वो, वो क्या हो, प्लेजेंट हो, कंफर्ट जोन में हो, उसको बोलते हैं बेड ऑफ रोजेज। नेक्स्ट है हमारा बेड ऑफ थ्रोन्स, मतलब दुख का कारण और तकलीफ से भरपूर, और वही बेड आपका थ्रोन्स का हो जाए, ठीक है, मतलब बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन, तो उसको बोलेंगे हम लोग बेड ऑफ थ्रोन्स। उसके बाद है बेगर डिस्क्रिप्शन, मतलब अवर्णनीय। सोचिए अब यहाँ पर दिया बेगर, बेगर मतलब क्या होता है, भिखारी। बेगर का जो डिस्क्रिप्शन मतलब उसके बारे में बताना बहुत मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि उसके पास बताने, बताने के लिए है ही क्या, कुछ नहीं है। इतनी सारी उसके पास डिफ़िकल्टी है, इतनी सारी प्रॉब्लम है, ठीक है, कि वो वर्णन कर सकता है एक भिखारी कि उसके पास क्या क्या प्रॉब्लम आती है, खाने से लेकर मतलब सुबह से लेकर शाम तक जितनी भी क्रियाएँ होती है उसमें क्या क्या डिफ़िकल्टी फेस करता है, क्योंकि पैसा तो है नहीं, तो इसलिए वो अपनी, अपनी जो उसका सिचुएशन है, ठीक है, वो वर्णन करने में सक्षम नहीं है, उसको बोलते हैं अवर्णनीय। इसलिए कहा गया बेगर डिस्क्रिप्शन मतलब क्या होता है, अवर्णनीय। तो एक ऐसा सिचुएशन जिसको हम लोग डिस्क्राइब नहीं कर पाए उसको बोलते हैं बेगर डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट है हमारा बेल the cat, मतलब जोखिम उठाना। आप सोचिए आप कैट को क्या करें, आपने देखा दोस्तों, आ, कैट मतलब होता है बिल्ली, और कैट जब भी अपने कोई जा रहे हैं किसी यात्रा पे कहीं जा रहे हैं जर्नी पे, अगर बिल्ली रास्ता काटे तो आपको लगता है कि आगे चल के हमको कोई कठिनाई आ सकती है, मतलब आगे चल कोई खतरा है या, या कठिनाइयाँ है, तो वो तो बिल्ली, बिल्ली अच-, अचानक आ गई, लेकिन आपने क्या किया, कैट को आप बेल, आप मतलब आप बिल्ली को भगाने के लिए, बिल्ली को लाने के लिए आप बेल बजा रहे हैं, तो मतलब आप स्वयं जोखिम उठा रहे हैं, मतलब आप जानते हुए जोखिम उठा रहे हैं। तो taking first step at personal risk, तो बोलते हैं बेल the cat, ठीक है। नेक्स्ट है between the devil and the deep sea. अब सोचिए एक तरफ राक्षस है, दूसरा तरफ क्या है, गहरा समुद्र है। देखिए परेशानी क्या है, परेशानी दोनों तरफ है। अगर आप समुद्र में जाएँगे तो डूब जाएँगे, अगर आप जाते हैं इधर तो उधर डेविल है, क्या है, राक्षस है, तो आपको क्या करेगा, खा जाएगा या आपको परेशान करेगा। तो देखिए परेशानी दोनों तरफ है, इसलिए कहा गया between the devil and the deep sea. इसका मीनिंग क्या हो गया, दो गंभीर परेशानियों के बीच होना, ठीक है।
अगला है बिग गन, मतलब क्या होता है दोस्तों, ऊंची पहुंच वाला व्यक्ति को बोलते हैं बिग गन। मतलब सोचिए इसके पास गन हो, बंदूक हो, लेकिन बहुत बड़ा बंदूक हो, जैसे एक के सैंतालीस हो, एक के छप्पन हो, तो वो व्यक्ति वो किसके पास होगा, जो ऊंची पहुंच वाला होगा, वो जो जिसका ऊंची ऊंची बड़े बड़े पदाधिकारी, विधायक, मंत्री से जिसका पहुंच होगा, उसको क्या बोलते हैं, उसके पास ना बड़ा बड़ा बंदूक होगा, ठीक है। एक मतलब समझ, सिंपल बात सोचिए कि गरीब के पास बंदूक कहाँ से आएगा, वो, वो भी एक के सैंतालीस, एक के छप्पन। तो इसीलिए कहा गया कि बिग गन को क्या बोलेंगे, ऊंची पहुंच वाला व्यक्ति, एन इन्फ्लुएंशियल पर्सन। नेक्स्ट है हमारा बर्ड ऑफ पैसेज, मतलब यदा कदा आने वाला। और मतलब समझिए कि पक्षियाँ ये अक्सर आपको नहीं दिखेंगे, अब तो बहुत कम हो गई है। तो पक्षी का एक मौसम होता है, उसमें क्या होती हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह आती हैं कुछ समय के लिए, फिर वहाँ से फिर अपने स्थान पे वापस चली जाती हैं, मतलब जो कभी-कभी आती हैं उसको बोलेंगे bird of, bird of passage. Next हमारा बर्ड ऑफ आई व्यू, मतलब सरसरी निगाह, ओवरव्यू, ठीक है। चिड़िया कैसे सकती है, तुरंत अभी इधर देखेगी फिर तुरंत, आप देखिए दोस्तों, कौआ को देखे होंगे, क्रो को क्या करता है, तुरंत ऐसे, तुरंत यहाँ पर देखेगा और तुरंत नज़र घुमा लेगा। और आपको दोस्त देखेंगे ना, जैसे आप एक विसिल करेंगे ऐसे, तो तुरंत क्या होगा, तुरंत उड़ जाएगा। मतलब उसका नज़र इतना तेज़ होता है, मतलब क्या वो एक तरफ देखता नहीं है, तो वही मतलब सारे चीज़ों को चारों तरफ देखता है कि इसे सरसरी निगाह से देखता है, मतलब किसी एक जगह कंटिन्यू नहीं देखता है, उसको बोलते हैं सरसरी निगाह से देखना, मतलब ओवरव्यू करते रहता है। जैसे आप इसे विसिल बजाएं तुरंत वहाँ से चला गया। नेक्स्ट है बर्ड्स ऑफ फीदर्स, मतलब एक ही प्रवृत्ति के लोग, मतलब बर्ड के क्या होते हैं, पंख। तो देखिए बर्ड का काम क्या होता है, उड़ना। जिस तो बर्ड्स के जो पंख मतलब क्या होगा, जितने भी बर्ड्स के पंख होंगे सबको सब कोई उड़ता ही है, सबको क्या है, बर्ड्स होता क्या है, जो पंख हो जो उड़ सके। तो बर्ड्स फीदर, बर्ड्स फीदर मतलब पंखी, पक्षी, पंखी वाले सारे पक्षी, मतलब एक ही प्रवृत्ति के लोग, तो people with the same idea, उसको क्या बोलेंगे, बर्ड ऑफ फीदर बोलेंगे। नेक्स्ट है हमारा बाइट द डस्ट, मतलब दोस्तों क्या होता है, पराजित होना, टू बी डिफीटेड, ठीक है, उसको बोलेंगे बाइट द डस्ट। नेक्स्ट है हमारा ब्लैक स्लीप, मतलब ऐसा व्यक्ति, इसका मतलब बाइट द डस्ट मतलब धूल, इसको बोलते हैं हिंदी हो गया धूल चटा देना, इसका मतलब हो गया पराजित होना। नेक्स्ट है हमारा ब्लैक शीप, मतलब ऐसे व्यक्ति जो परिवार टीम के लिए शर्मिंदगी के कारण बने, ठीक है। मतलब आप दोस्तों आप मेहनत कर रहे हैं, सबको मेहनत करता है, ठीक है, लेकिन कभी ऐसा होता है कि हम लोग सफल नहीं होते हैं, तो आप सोचते हैं कि मैं जाऊंगा फैमिली में तो क्या लोग क्या कहेगा या हमारा समाज क्या कहेगा, तो आप उसमें क्या होता है, आप उसमें ब्लैक शीप बन जाते हैं।
परिवार में जाएंगे तो आपको कुछ मिला नहीं, आप जब लगा नहीं, लोग लोग क्या कर रहे हैं भाई, क्या कर रहे थे इतने से, क्या हुआ, कहीं कुछ हुआ कि नहीं, कहीं सेलेक्ट हुए कि नहीं। और दोस्तों यही सिचुएशन है ये ब्लैक शीप वाली, जो हमें मजबूर करती है कि हमें प्रिपरेशन करना चाहिए। ब्लैक शीप बनने से क्या फ़ायदा दोस्तों, आप जाएंगे शर्मिंदगी होंगे, उससे आपको क्या मिलेगा, कुछ मिलेगा? कुछ नहीं मिलने वाला है। उसके बदले में आपको इस ब्लैक शीप से बनने से बचने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपकी जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप जब भी मेहनत कीजिए ना किसी भी एग्जामिनेशन का, तो पूरी शिद्दत से कीजिए, क्योंकि जब पूरे ये दिल से करेंगे तो पूरी कायनात आपको उस चीज़ को मिलाने में लग जाती है, ठीक है। तो आपको ब्लैक शीप बनने से आप बच जाएंगे अगर आप दिलो जान से मेहनत करते हैं। अगला हमारा ब्लाइंड एलाई मतलब क्या होता है दोस्तों, कार्य जिसमें आगे की प्रगति संभव। सोचिए एक ब्लाइंड है मतलब ऐसा कार्य जो ब्लाइंड अंधा, जिसमें आगे कुछ दिख नहीं रहा कि आगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, उसको बोलेंगे हम लोग कार्य जिसमें आगे की प्रगति संभव नहीं हो। Situation in which no further progress on can be made. Next हमारा ब्लाइंड डेट मतलब क्या होता है, किसी अनजान व्यक्ति से मिलना। आप व्यक्ति से मिल रहे हैं लेकिन व्यक्ति कैसा है, अनजान है, मतलब ब्लाइंड है, तो जिसको आप जानते नहीं उसको ब्लाइंड बोलेंगे ना, जिसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, हो गया ब्लाइंड डेट मतलब किसी अनजान व्यक्ति से मिलना, ठीक है। A meeting between the girl and the boys who have not met before before, ठीक है, उसको बोलेंगे ब्लाइंड डेट। इसका मतलब डेट मतलब मिलना होता है, ठीक है। जैसे आपने सुना होगा कि बहुत सारे हाँ, बच्चे हैं वो डेट पे जाते हैं, मतलब गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड, उसका उसका मामला रहता है, ठीक है, ब्लाइंड डेट। नेक्स्ट हमारा blow one's own trump trump trumpet मतलब दूसरे क्या होता है, अपने मुंह मियाँ मिठू। सोचिए अपना ही ट्रम्पेट मतलब अपना ही बाजा खुद से बजाना, बात समझ रहे हैं। तो अपने मुंह मियाँ मिठू, टू प्रेज वन सेल्फ, अपनी मैंने प्रशंसा स्वयं करना, तो अपने मुंह मियाँ मिठू, उसको बोलेंगे ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट। मतलब कोई आपसे पूछा नहीं, अचानक अपने आप में बताने लगी मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ, मेरे अंदर ये क्वालिटी है, मैंने ये अचीव किया, मैंने ये डिग्री करी है, ठीक है। मतलब क्या है, आप अपना ट्रम्पेट खुद बजा रहे हैं, खुद ब्लो कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ब्लू ब्लू ब्लड मतलब शाही होती है। दोस्तों आपने आपने अभी जस्ट ऊपर पढ़ा है बैड ब्लड, मतलब उसका मतलब क्या होता था, इनमिटी, शत्रुता, और यहाँ पे है ब्लू ब्लड मतलब शाही व्यक्ति। तो जिसके जिसके अंदर ब्लड ब्लू होगा ना, वो वो क्या होता है, वो धनी व्यक्ति होता है, मतलब वो अच्छे से खाए पिया है, ठीक है। उसका जो चूँकि जिस घर में रहता है वो क्या शाही व्यक्ति है, तो खाने की कोई कमी है नहीं, उसका जो ब्लड है वो कैसा रहेगा, ब्लू रहेगा।
जितना खाना उतना खाता है, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट काजू है, कैजूज है, ठीक है, किशमिश है, जितने भी ड्राई फ्रूट है, सब सब जितने भी मतलब पौष्टिक आहार है सब वो लेता है, ठीक है। तो उसके अंदर ब्लड कैसा रहेगा, ब्लू रहेगा, तो उसको बोलते हैं रॉयल पर्सन, ठीक है, या एरिस्टोक्रेटिक डिसेंट, ठीक है। नेक्स्ट है मेरा ब्लू बुक, मतलब क्या दोस्तों, सरकारी रिपोर्ट, गवर्नमेंट रिपोर्ट। दोस्तों दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, क्योंकि मैंने आपके लिए इतने अच्छे से ट्रिक्स माध्यम से बता रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों वीडियो को लाइक करने से क्या होता है, हमें मोटिवेशन मिलता है कि यार आप मेरे वीडियो को पसंद कर रहे हैं तो मुझे आगे भी वीडियो इस तरह का लाना लाना अच्छा लगता है। इसलिए दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को एक लाइक लाइक करने में क्या देता है, अगर आपने मेरे चैनल पर आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों। लाइक करने में कोई पैसा तो, पैसा तो लगता नहीं है, ठीक है। तो लाइक करने से क्या होगा, हमें मोटिवेशन मिलेगा कि आपने इस वीडियो को लाइक किया है मेरे वीडियो को, अगर कोई कमी है तो उसको बताएं कहाँ कमी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बॉडी एंड सोल, मतलब क्या होता है पूर्णतया या इंटायरली, मतलब बॉडी भी और सोल आत्मा भी, मतलब क्या दोनों को मिला के तो पूर्णतया हो गया। नेक्स्ट मतलब बोल्ट फ्रॉम द ब्लू, मतलब आकस्मिक विपत्ति। सोचिए ब्लू था मतलब क्या, ब्लू मतलब क्या हो गया, खुशी, लेकिन उसमें अचानक बोल्ट आ गया, मतलब आकस्मिक विपत्ति आ गई, इसको बोलते हैं अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम, मतलब bolt from the blue. Next हमारा बोन ऑफ कंटेंशन, मतलब क्या होता है दोस्तों, झगड़े की वस्तु, मतलब ऐसे ज़्यादा जो झगड़े से जुड़ा हुआ है बोलते हैं बोन ऑफ कंटेंशन, ठीक है, सब्जेक्ट ऑफ डिस्प्यूट। नेक्स्ट हमारा बूम ब्लेजिंग इन डिस्क्यूज, अब सोचिए छिपा हुआ वरदान, सोचिए बूम था, ब्लेजिंग था, लेकिन कहाँ छिपा हुआ था, इन डिस्क्यूज था, उसको बोलेंगे छिपा हुआ वरदान, हिडन ब्लेजिंग। अगला हमारा बॉजम फ्रेंड, मतलब जिगरी दोस्त। सोचिए दोस्तों कोई दोस्त आपका बचपन से ही हो, ठीक है, जिसको बोलते हैं मतलब जो आपके काफ़ी करीब रहा हो, आपके हर सिचुएशन में हर प्रॉब्लम में हेल्प करता हो, उसको बोलते हैं बॉजम फ्रेंड, मतलब जिगरी दोस्त, फास्ट फ्रेंड भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा ब्रेक द आइस, मतलब चुप्पी तोड़ना। सोचिए अपने आइस क्या होता है, एकदम शांत होता है, ठंडा शांत। आपने ब्रेक को क्या किया, उसको ऊपर से हाथ से मारा, क्या हो गया, आइस क्या हो जाएगा, वो, वो जब हाथ से मारेंगे तो वो लगेगा पिघलने, तो अब क्या हो गया, अब वो फैलने लगा, मतलब क्या हो गया, पहले ठोस था, अब क्या हो गया, अब वो लिक्विड बन जाएगा, तो क्या अपना चुप्पी तोड़ रहा है, मतलब उसका चुप्पी टूट गया, तो ब्रेक the ice मतलब चुप्पी तोड़ना, अब वो फैल रहा है, ठीक है। जैसे कोई व्यक्ति शांत है, अगर आप आप आपसे बोलना चाहते हैं तो आप कोई आप कोई वर्ड बोलेंगे, शुरुआत करेंगे, उसके बाद क्या वो बोलना शुरू हो जाएगा, मतलब उसका जो पूरा लंबी लंबी बातें करेगा, पूरा लंबा लंबा फेंकेगा, जो उसी तरह से आइस का भी काम है।
आइस को थोड़ा सा टच कीजिए, उसके बाद क्या होगा, आइस वहाँ से पानी, पानी फॉर्म में, वाटर फॉर्म में फैलने लगेगा। तो दोनों का कनेक्शन सेम ही है। To start a conversion break the ice. Next हमारा ब्रीथ वंस लास्ट, मतलब मर जाना। सोचिए मतलब लास्ट तक सांस लेना, मतलब उसके बाद मर जाना। तो लास्ट तक सांस तो लिया, उस बाद क्या उस, उस बाद सांस नहीं लिया, मतलब मर गया। Breathe one, breathe one last मतलब मर जाना, टू पास अवे। आगे हमारा ब्रॉड डे लाइट, मतलब क्या होता है दिन दहाड़े। डे लाइट क्या हो गया, ब्रॉड डे लाइट मतलब दिन दहाड़े, इन, इन डे लाइट, ठीक है। अगला है हमारा ब्रोकन रीड, मतलब क्या होता है अविश्वासी व्यक्ति, जो विश्वास तोड़ दे उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अविश्वासी बोलेंगे, ठीक है। जिस, जिस, जिस पर विश्वास करना क्या है, मुश्किल है। नेक्स्ट हमारे दोस्तों और ब्राउन स्टडी, मतलब विचार मग्नता। आप स्टडी कर रहे हैं डीप थॉट के साथ, उसको बोलेंगे ब्राउन स्टडी। और दोस्तों आपने देखा होगा जो भी यूपीएससी का तैयारी करते हैं वो एक्चुअल, वो एक्चुअल में क्या होते हैं, ब्राउन स्टडी करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में उनको डीप थॉट से ही आते हैं। तो अगर उनको एग्जाम क्रैक करना है तो उनको डीपली पढ़ना पड़ेगा किसी चीज़ को, उनको ब्राउन स्टडी करना पड़ेगा, तो उसको बोलेंगे ब्राउन स्टडी, विचार मग्नता, स्टेट ऑफ डीप स्टडी। अगला हमारा bull in the China shop. और सोचिए चाइना में आपने क्या किया, हम्म, आपने चाइना में चाइना शॉप मतलब चाइना के बाज़ार में आपने बैल को देखा। सोचिए दोस्तों बैल क्या करता क्या है, हमारे यहाँ बैलगाड़ी खींचता है, तो वहाँ पे बैलगाड़ी खींचता है या, या खेत को जोतने में काम लिया जाता है, ठीक है। और साथ में धान वगैरह का हुआ उसका भी, और या पिराई में काम आता है। अब देखिए हमारे यहाँ तो बैल का काम है, क्योंकि बहुत सारे हमारे, चूँकि बैल हमारे हमारे यहाँ के, के तरह से बहुत दिनों से, आज से नहीं, मतलब भगवान भोलेनाथ से है, मतलब भगवान भोलेनाथ के समय से, ठीक है, बैल शुरू से ही मतलब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पशु रहा है। तो यहाँ पर, यहाँ पर हमारे इंडिया में उसका काम है। लेकिन हम चाइना में चले गए, चाइना सब में अचानक आपने क्या होगा बैल को देखा, तो आप समझे यार, यार ये बैल यहाँ से यहाँ पर कहाँ से आ गया, इसका क्या, इसका चाइना, चाइना में, चाइना की दुकान में, चाइना के बाज़ार में इसका क्या काम है। मतलब आप, आप, आपने, आपने क्या सोचा कि ये इस जगह के अनुकूल नहीं है, तो वही बात है। बुल है चाइना शॉप, मतलब इंडिया में सब ज़रूरत है, इंडिया क्या है, भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो वहाँ पे बैल का काम है, लेकिन बाकी जगह बैल का कोई काम है नहीं, मतलब जो ये क्या है, ये जगह के अनुकूल नहीं है, उसको बोलेंगे bull in the China shop. Next हमारा burn a hole in the pocket, मतलब अब देखिए आपका पॉकेट में बहुत सारे पैसे हैं, लेकिन क्या हो गया, उसमें एक होल हो गया। तो क्या मतलब आपने, आप समझिए कि आपने सिक्का बहुत सारा रखा था पॉकेट में, कहीं जा रहे थे, कोई बच्चा क्या किया, बच्चा आपसे क्या, आप आपसे मस्खरा करना चाहता है, तो क्या किया, एक चाकू लिया या किसी तरह से आपके पॉकेट में क्या कर दिया, छेद कर, होल कर दिया। उस सिक्का क्या हो गया, वहाँ से धीरे धीरे गिरने लगा, आप चल रहे आपको पता नहीं है, और बहुत जल्दी सारे सिक्के गिर गए, मतलब आपके पॉकेट से सारे सिक्के निकल गए।
इसका मतलब क्या हो गया, सारे पैसे गिर गए, तो शीघ्रता से क्या हो गया, खर्च हो गया। तो burn hole in the pocket, मतलब पॉकेट से एक लड़का होल किया, सारे पैसे अचानक जल्दी से गिर गए। उसके बाद क्या हो गया, आपने भी और उस पैसे को मतलब शीघ्रता से खर्च कर दिया, बहुत कम समय पैसे गिर गया। तो वही मतलब इसका, आप इसको रिलेट कीजिए, मनी स्पेंड क्विकली, ठीक है, तो वही बात है, शीघ्रता से पैसे को खर्च करना, उसको बोलते हैं burn hole in the pocket. Next हमारा बर्न वंस फिंगर्स, मतलब खुद का नुकसान बैठ, नुकसान कर बैठना। चाहिए अपना फिंगर्स को दोस्तों कोई बंदा खुद जला रहा है, मतलब क्या कर रहा है, अपना नुकसान खुद कर रहा है, ठीक है। To get oneself into trouble, ठीक है। नेक्स्ट है burn the candle candle at both ends, मतलब आप क्या कर रहे हैं, मोमबत्ती जला रहे हैं, कैंडल जला रहे हैं, ठीक है, दोनों तरफ, मतलब क्या है, आप अपनी क्षमता और साधन, एक तो क्षमता साधन का मतलब बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको बोलेंगे बोथ the candles ends. मतलब आपके पास जो भी रिसोर्स हैं, आप सोचिए आप स्टडी कर रहे हैं, आपको पता चला कि एक कैंडल मैंने रखा है टेबल पे, लाइट नहीं है, कब कैंडल से पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको पता चला कि नहीं यार एक कैंडल उतना सफिशेंट नहीं है, लाइट कम आ रही है, हमको दो कैंडल लगाना चाहिए। तो आप क्या कीजिए, दोनों तरफ, दो टेबल के दोनों तरफ आपने दो कैंडल लगा दिए और तो आप पढ़ाई कर रहे हैं। मतलब आप क्या कर रहे हैं, आपके पास जितने भी रिसोर्स थे, जितने भी कैंडल थे, उस सारे कैंडल में आपके पास दो कैंडल थे, आप दोनों कैंडल जला दिए और आप अपनी क्षमता का पूरा यूज करके आप अच्छे से स्टडी कर रहे हैं, रिसोर्स भी यूज कर लिए, इस बात से आपका क्षमता भी, आप अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, अपनी क्षमता और शासन का, आप साधन का अत्यधिक इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब burn the candle at both ends, ठीक है। नेक्स्ट हमारा burn the midnight oil, मतलब देर रात तक मेहनत करना। सोचिए दोस्तों, पहले क्या होता था, अब तो खैर लाइट वगैरह आ गया है, पहले हमारे ज़माने में, अब, अब अभी भी चलता है कहीं कहीं गाँव में जहाँ लाइट, लाइट की सुविधा नहीं है, हम लोग क्या करते हैं, लैंप, लैंप हो गया या डिबरी, इसको मतलब दिया बोलते हैं, डिबरी मतलब क्या होता है दिया, जिसमें क्या करते हैं कोई एक्चुअली शीशा का एक बॉटल होता है जिसमें हम लोग मिट्टी का तेल उसमें क्या करते हैं भर देते हैं और उसमें एक रुई का बत्ती लगा देते हैं, ठीक है। और समझे कि मतलब समझे दोस्तों, एक बत्ती ही है बट उसमें मिट्टी का तेल होता है और उसे हम लोग और उसे आज भी गाँव में लोग उसे बच्चे उसे स्टडी करते हैं। तो पूरा वो शीशे में पूरा उसको भर दिया जाता है और आप उसे पढ़ते रहते हैं और रात भर में पूरी शीशी क्या हो जाती है, उसका तेल रहता है मिट्टी तेल, रात भर में जल के ख़त्म हो जाता है। तो आपने ख़त्म कब हुआ, रात भर में हुआ। इसका मतलब क्या हुआ, आपने डिब्बी जब जलाई थी पढ़ने के लिए, आप पढ़ रहे थे, तो आपने रात भर पढ़ा और, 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 और रात भर में क्या हुआ, देर रात तक आपने मेहनत किया और उसी देर रात तक वो तेल का हो गया, ख़त्म हो गया। तो बर्न the midnight oil मतलब आपने उस तेल को आप बोले कि नहीं मैं जब तक पढ़ूंगा तब जब तक ये तेल ख़त्म ना हो जाए, मतलब जब तक दिया बुझ ना जाए मैं तब तक पढ़ूंगा। इसका मतलब क्या होगा, आपने देर रात तक मेहनत किया।
तो बर्न the midnight oil, ठीक है। नेक्स्ट हमारा बर्निंग क्वेश्चन मतलब ज्वलंत प्रश्न, हॉट इशू, ठीक है। अगला हमारा बरी द हेडेक मतलब दुश्मनी ख़त्म करना, दुश्मनी ख़त्म करना। मतलब अब देखिए किसी किसी अगर दुश्मनी आप किसी हो तो आपको हमेशा टेंशन रहता है कि यार वो मेरे मेरे मेरा कोई हानि ना कर दे, ठीक है, मेरा कोई लॉस ना कर दे। तो आपको क्या आपके आप, आपको हमेशा उस दुश्मनी से आपके ऊपर एक हेडेक बना रहता है कि यार क्या कर रहा है यार कुछ पता नहीं है। मतलब दुश्मन क्यों क्या है, दुश्मन का काम क्या होता है, नुकसान पहुंचाना। तो आप कुछ भी किसी तरह से नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन अगर आपने उस बरी हेडेक कर दिया, दुश्मनी ख़त्म कर दिया, तो कोई टेंशन ही नहीं है। मतलब क्या हुआ, आपने टू एंड द हॉस्टिलिटी, दुश्मनी ख़त्म करना, उसको क्या बोलेंगे बरी द हेडेक। अब अब मतलब चूँकि क्या है, दुश्मनी ख़त्म हो गया है, अब वो अब वापस से आपका दोस्त हो गया है। मतलब जो पहले मेरा हेडेक था वो हेडेक अब ख़त्म हो गया, अब, अब क्योंकि अब वो दोस्त हो गया है तो अब वो मेरा कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, ठीक है। अगला हमारा फिट्स एंड स्टार्ट्स मतलब रुक रुक कर अनियमित रूप से, ठीक है, इरेगुलर। अगला हमारा बाई हुक और बाई क्रुक, गलत या सही किसी ढंग से। दोस्तों आपने किसी चीज़ का लिया है डिसीजन कि हमको एक काम करना ही करना है, तो बाई हुक और बाई क्रुक उसको बोलेंगे कि चाहे कुछ भी हो जाए किसी तरह से, तो सही जगह सही सही या गलत तरीके से मतलब आपको उस चीज़ को अचीव करना ही करना है। तो वैसे कोई बंदा ठान लेता है ना कि नहीं हम कुछ भी हो जाए हमको ये बिजनेस में आगे बढ़ना ही बढ़ना है, चाहे इसे हमको चोरी करना पड़े, ठीक है, या मेहनत करना पड़े, तो बोलेंगे बाई हुक और by the crook. Next next हमारा बाई लिप्स एंड बाउंड्स मतलब दिन दुनी रात चौगुनी, एट अ रैपिड पेस। मतलब दोस्तों अगर आपने की आपने किसी बुजुर्ग से आपने आशीर्वाद लेता है, आशीर्वाद लेने के लिए जाते हैं तो क्या बोलते हैं कि आप दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करो, पढ़ो, लाइफ में सफल हो, मतलब क्या करना, आपको लिप्स एंड बाउंड्स का आशीर्वाद दे रहे हैं। अगला है by the skin of one's teeth, थोड़े अंतराल में हमारे जो दोस्तों दांत होते हैं ना, दोनों दांत के भी देखेंगे थोड़ा सा स्किन होता है, चमड़ा होता है, मतलब थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा मतलब हल्का सा, इसलिए बोलते हैं थोड़े से अंतराल से, मतलब थोड़ा सा गैप हो। अगला हमारा carry the coal to new new castle, मतलब बे बेवजह मेहनत करना। सोचिए आप क्या करें, कोयला को एक न्यू कास्टल तक जा रहे हैं, मतलब ऐसी जगह ऐसी जगह लेकर जा रहे हैं जहाँ पर कोई काम ही नहीं है, मतलब आप बेवजह मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। आगे है कास्ट पीरल पीरल्स बिफोर स्वाइंस। आप सोचिए मतलब क्या हो गया, बंदर के हाथ पे नारियल। अब सोचिए आप किसी इंपॉर्टेंट थिंग्स को किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ में दे देना जिसका कोई मूल्य न समझे, बोलते हैं cast pearls before swines. Next है cast castles in the air, मतलब हवाई किला बनना। सोचिए आप, आप मतलब एयर में एक ऐसा किला बना रहे हैं, समझ रहे हैं, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, बोलते हैं कास्टल्स इन द एयर, तो हवाई किला बनाना।
मतलब डे ड्रीम करना, मतलब जो चीज़ संभव नहीं है ना, जो मतलब संभव ही नहीं है उसको मतलब बोलते हैं अनरियल, उसको एक तरह से क्या करना कि नहीं हम कर देंगे, हम ये कर देंगे। जैसे आपने बोला कि हम आसमान में क्या करेंगे, घर बना देंगे, संभव नहीं है, कैसे बना पाएगा? हम आसमान में क्या करेंगे, गाड़ी चलाएंगे, संभव ही नहीं है। तो आपने, आप क्या कर रहे हैं, आप कास्टलेस इन द एयर की बात कर रहे हैं, आप हवाई किला बना रहे हैं, मतलब वही फेंकू बात कर रहे हैं। अगला हमारा कैट एंड डॉग लाइफ, मतलब कलहपूर्ण जीवन। सोचिए अब दोस्तों जो लाइफ होता है ना किसका, कैट और डॉग का, वास्तव में कलहपूर्ण ही होता है, क्योंकि देखिए कोई इनको पालता नहीं है, और जैसे ही किसी उनको भूख लगा, चूँकि भोजन, भोजन की ज़रूरत हर किसी प्राणी को है, चाहे वो जंतु हो, चाहे हम हो या कोई भी हो। अगर, अगर, अगर कोई भी सजीव प्राणी इस दुनिया में है तो उसको भोजन, भोजन की ज़रूरत है, क्योंकि उससे उसको एनर्जी मिलती है, उससे अपना काम करता है। भोजन नहीं मिले तो क्या हो, मर जाएगा। तो कैट, कैट और डॉग क्या है, इनको भोजन, भोजन की ज़रूरत है। तो शाम, शाम को ये भी सुबह में इनको जब भूख लगती है तो किसी घर खाने के लिए गए, पता चला कि वहाँ पे खाने के लिए गए हैं और किसी ने देख लिया, खाना के लिए खोज रहे हैं जाके, या कोई रोटी रखी है जाके रोटी उसको खा रहे हैं, या कोई भोजन रखा है उसको जाके उसको क्या जूठा कर दिया, किसी ने देख लिया तो एकदम ले पड़ेगी, मतलब ले पिटाई दोनों को, डॉग को वही हाल है और कुत्ता बिल्ली का भी वही हाल है। तो इसका जीव, इनका जीवन कैसा होता है, कलापूर्ण होता है, तो कभी शांति से कोई इनको खाने नहीं देगा, कहीं भी चले जाए। सोचिए दोस्तों, कैट और डॉग का लाइफ कितना मुश्किल होता है। इसलिए इनकी लाइफ क्या बोलते हैं, इनका लाइफ क्या है, कलापूर्ण तरीके से, मतलब ट्रबलसम लाइफ है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कैट एंड डॉग लाइफ, कलापूर्ण जीवन। नेक्स्ट है कैच अ टाटर, मतलब शत्रु या बहुत, बहुत परेशानी से सामना होना, to ensure a more family और स्ट्रॉन्गर ओपोनेंट। अगला है हमारा कैट्स पॉ, मतलब निजी स्वार्थ प्रति जिस व्यक्ति का प्रयोग किया जाए, बोला कैट्स पाव, ठीक है। A person use by another in drupal tools. Next हमारा च्यू द कर्ड, मतलब मनन करना, मतलब क्या, किसको मनाना, ठीक है, मतलब मनन करना। अगला है चिकन हार्टेड, मतलब कायर। सोचिए अब देखा दोस्तों, जो चिकन होता है ना, चिकन आप कभी लाते हैं खरीद के, तो जो चिकन में अगर आपको कलेजी मिला होगा <laughs> तो अगर मुर्गा का जस्ट काटा गया है, मतलब जस्ट कटा हुआ है, तो आपने देखा होगा कि जो कलेजी होता है ना, वो, वो पंप करता है कभी-कभी काटने के बाद भी, मतलब क्या है कि उसमें भी थो-, अभी थोड़ा-थोड़ा उसमें एक्शन होता रहता है। तो अब चिकन हम लोग खाते क्योंकि वो क्या है, उसको करेज नहीं है, वो अभी भी डरा हुआ है, मतलब चिकन निकल गया फिर भी डरा हुआ है, मतलब बोलते हैं चिकन हार्टेड है, कायर है, ठीक है। अगला हमारा कॉक एंड बुल स्टोरी, मतलब क्या है, मनगढ़ंत कहानी। आपने कॉक एंड बुल स्टोरी सुना है? ऐसा ऐसी स्टोरी जिसके बारे में कहीं कोई फैक्ट्स ही नहीं है, उसको बोलेंगे कॉक एंड बुल स्टोरी, जिसको अपने से बनाया गया है। अगला है क्रोकोडाइल टीयर्स, दिखावटी आंसू। सोचिए दोस्तों, आपने बहुत से आपने आप एक कहानी सुनी होगी कि क्या होता है कि बोलता है क्रोकोडाइल कि नहीं मैं पानी में क्या हूँ, डूबा हुआ हूँ, हमको निकालो। एकदम रिक्वेस्ट करता है बाहर वाले व्यक्ति से कि हमको बाहर आना है, हमको बाहर आना है, मैं पानी में पानी में अब नहीं रहना चाहता। जैसे ही वो व्यक्ति गया उसको निकालने के लिए गया तो उसका क्या, उसको निगल दिया। मतलब उसका जो आँसू थे, उसका जो बहाना था, उसका दुख था क्या, वो झूठा था। उसको बोलते हैं दिखावटी आँसू, फॉल्स डिस्प्ले ऑफ ग्रीफ। तो जैसे कोई व्यक्ति आपसे क्या करता है, आपने अक्सर देखा होगा कि आपसे कोई सहायता माँगता है, मतलब वो क्या आपको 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 क्या करेगा, क्रोकोडाइल टीयर्स के लिए तब हाँ, करेगा कि नहीं मेरी प्रॉब्लम है, लगेगा रोने कि हमको दिक्कत है, इसमें मेरी हेल्प कीजिए, हेल्प कीजिए। लेकिन आपने जैसे उसका हेल्प किया या हेल्प करने के लिए गए तो आप, आपको आपके ऊपर वो हावी हो जाएगा या आपके ऊपर अटैक कर देगा। तो उसको बोलते हैं क्रोकोडाइल टीयर्स। मतलब आँसू तो है लेकिन दिखावटी है, उसके पीछे, उस आँसू के पीछे एक बहुत बड़ा वजह या बहुत बड़ा नुकसान का जो इरादा है वो छिपा हुआ है, उसको बोलेंगे दिखावटी आँसू। नेक्स्ट है क्रॉस स्वॉर्ड्स, मतलब लड़ना। मतलब दो तलवार आपने लिया और दोनों क्या क्रॉस कर दी। मतलब आप देखो दोस्तों, जब भी आप जाते हो ना लड़ने के लिए, या पहले जो आपने महाभारत वगैरह देखा होगा, महाभारत रामायण में क्या होता है, फर्स्ट बार में लोग तलवार को आपस में क्या करते हैं, क्रॉस क्रॉस करते हैं, उस बार लड़ाई शुरू होती है। तो लड़ाई का फर्स्ट शुरुआत यहीं से होता है, मतलब क्रॉस करके तलवार को। तो किसी असंभव वस्तु को अब देखिए उसका मतलब क्या होता है, लड़ना, तो क्वेरल और फाइट। अगला है क्राई फॉर अ मून, मतलब किसी असंभव वस्तु के लिए कामना। आपने कामना कर रहे हैं लेकिन कैसी वस्तु, असंभव। आप कह रहे हैं नहीं हमको मून चाहिए ही चाहिए, मतलब क्या वो चीज़ आपको असंभव है, आपको मून, आपको मून मिल ही नहीं सकता। उसको बोलते हैं क्राई फॉर द मून, किसी असंभव वस्तु की कामना करना। टू डिजायर और अनअटेंडेबल पर्सन। अगला है आपका cry over the spilt milk. आपने दूध लाया बाजार से खरीद के, बट जैसे घर लाए दूध क्या हो गया, गिर गया। सारे दूध क्या हो गए, बर्तन गिर गया, सारे दूध क्या हो गए, सारे दूध गिर गए। आप चिल्ला रहे हैं कि नहीं दूध गिर गया, क्या करो क्या नहीं करो, मतलब क्या दूध तो गिर गया ना, फिर चिल्लाने से क्या फ़ायदा है। तो क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क, जो दूध गिर गया है सब चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं, गुस्सा हो रहा है, क्यों गिर गया, कैसे गिर गया। तो आप ऐसे बात कर रहे हैं ना, आप व्यर्थ में पछता रहे हैं, भाई तो गिर गया तो गिर गया ना, फिर क्या करोगे। तो regret in a vain for what can not be undone, मतलब हम जो काम वापस नहीं हो सकता उसके पीछे पछताने से क्या फ़ायदा है। तो cry over the spilled milk. अगला हमारा कट सॉरी फिगर, मतलब अपने प्रयास से तनिक भी प्रभाव न छोड़ना। तो हमेशा क्या, अब जैसे आप कहीं गए हैं, हमेशा सॉरी सॉरी बोल रहे हैं, तो क्या हो गया, आपका कोई प्रभाव को जमेगा, अपना कोई उसमें अथेंटिक, मतलब आपके अंदर कोई ऑथेंटिक प्रभाव आया ही नहीं, क्योंकि आप ऑलरेडी क्या है, आप में कमी है तभी तो सॉरी बोल रहे हैं। तो कट अ सॉरी फिगर, मतलब अपने पर प्रयास से तनिक आप, आप किसी पर प्रभाव नहीं छोड़ सकते कि ये आदमी अच्छा है ऐसा है। To give a poor show, मतलब पुअर शो देना, आपके अंदर कोई टैलेंट है ही नहीं, तभी तो आप हमेशा हर किसी से सॉरी सॉरी बोल रहे हैं। अगला हमारा कट बोथ वेज, मतलब लाभ और हानि एक ही समय में।
हमारा कट नो आइस मतलब कोई असर ना डालना, मतलब आप बर्फ़ को अगर नहीं काटिए तो क्या आपको असर डालेगा, पिघलेगा नहीं पिघलेगा। मतलब बर्फ़ को अगर आपको वो पिघलाना था उसको काटेंगे, लेकिन बर्फ़ को नहीं कटेगा, कोई असर पड़ेगा नहीं, मतलब कोई असर ना पड़ना। To fail to make an impression. अगला हमारा cut one's coat according to one's cloth, मतलब आपने आप, आपने दर्जी के यहाँ गई, ठीक है, दर्जी ने क्या किया, आपके बॉडी को क्या किया, मेज़र किया, इसका माप लिया। आपने बोला कि हम मेरे लिए कपड़ा बना दो, तो बोला कि ठीक है आप कपड़ा लाइए हम उसको माप मापेंगे। तो पहले तो आपको आपके बॉडी का क्या करता है और नापता है, नाप ही लेता है बॉडी का कि कितना कमर कितना चौड़ाई हुआ, चेस्ट कितना रहेगा, ठीक है, ये सब मापता है ना। तो मतलब क्या हो गया, आपका जो बॉडी है उसके हिसाब से उसको कपड़ा बनाना है, ना कि ऐसा बना दे कि आप उसको पहन ही नहीं, पहन नहीं, मतलब पहन नहीं सके, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका सेम मतलब होता है कि आपका अपनी आय के अनुसार व्यय करना। तो आपका जो बॉडी है, जिस तरह से दर्जी आपका जो बॉडी है उसके हिसाब से कपड़ा बनाता है, उस तरह से आपको भी अपने आय के अनुसार ही व्यय करना है। To live within one's means. Next eighty seven, dance to one's tune, मतलब हुक्म का पालन करना। आपने गया, आपने, आप जब हम जाते हैं डांस सीखने तो वहाँ पे ट्यून बजता है, लेकिन ट्यून जिस ट्यून में जिस तरह का हाव भाव करना पड़ेगा, जिस ट्यून में जिस तरह का आपको हाव भाव करना रहेगा, उस तरह से आपको पालन कीजिएगा तभी आपको अच्छे डांसर बन सकते हैं। तो डांस टू वन ट्यून, आपको डांस करना है किसके अनुसार, ट्यून के अनुसार। आपने देखा दोस्तों जो अक्सर जो बेस्ट जो डांसर होते हैं ना, वो ट्यून के अकॉर्डिंग चलते हैं, जैसा ट्यून बजे उस तरह से एक्शन करेंगे, ठीक है, उस तरह से एक्शन करेंगे, उसको बोलेंगे हुक्म का पालन करना, ओबे वंस ऑर्डर। ये काम हम लोग को तब करना पड़ेगा जब जॉब लग जाएगा ना, तो जॉब के बाद में जॉब में जब आप जब आप सरकारी जॉब में लग जाएंगे तो डांस टू वंस ट्यून आपको भी करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा बॉस बोलेगा उसको सर करना है, अगर नहीं कीजिएगा तो प्रॉब्लम है, तो आपको पनिशमेंट मिलेगा, ठीक है। और ये चीज़ें होती है ना, ये चीज़ें प्राइवेट जॉब में बहुत अधिक होती है, इसलिए लोग प्राइवेट जॉब करना नहीं चाहते हैं। अगला है डार्क हॉर्स, मतलब जो अप्रत्याशित रूप से जीत गए। तो हॉर्स है लेकिन कैसा डार्क, आपको आपको अचानक पता चला कि यार यार मेरा दोस्त तो वो तो पढ़ता है ही नहीं था, थोड़ा सा पढ़ता था और आज टॉप कर गया, इंडिया में टॉप कर गया। आपको अचानक आपको अचानक लगा रही ये कैसे कर गया, मतलब कि आपका दोस्त वो जो है ना जो टॉप किया है वो डार्क हॉर्स है, मतलब जिसका कोई आशा नहीं था फिर भी वो जीत गया, उसको बोलेंगे उसको बोलेंगे it is dark horse. अगला है डीड लेटर, मतलब कानून जो कभी लागू नहीं था, लागू था लेकिन अब लागू नहीं है। तो लेटर मतलब वही जो पहले का था लेकिन अब डीड कर गया, मतलब कोई मतलब नहीं है, सारे रूल्स और सब चेंज हो गए, वो तो डीड लेटर। नेक्स्ट है डेमोकल स्वॉर्ड, मतलब सिर पर मंडराता खतरा, ऐसा खतरा जो सिर पर मंडराता रहे, मतलब इसे दिया ना डेमोकल, डेमोकल मतलब क्या होता है राक्षस। और अगला है वर्ड्स मतलब तलवार, तो किसी राक्षस का तलवार आप पे अब मंडरा रहा है, मतलब क्या है, खतरा है। तो डेमोकल स्वॉर्ड मतलब क्या होता है, सिर मंडराता खतरा। नेक्स्ट हमारा आप देखेंगे आ, Die in a dog death, die a dog death मतलब अब देखिए कुत्ता क्या है, आपने आपने अक्सर देखा होगा कि कुत्ता जब मरता है ना तो उसको कोई पूछता तक नहीं है। देखिए मरना तो सबको है, सबको दिन इस सबको एक दिन इस संसार को छोड़ के जाना है। तो कुत्ता भी जब मरता है उसको कोई नहीं पूछता है, कैसे मर गया वैसे ही रोड पर रहता है, पड़ा रहता है। अगर किसी नगर निगम में है तो नगर पालिका वाले आते हैं, उसको उठा के क्या करेंगे, कचरे के डिब्बे में डाल देंगे और उसको ला ला किसी नहर में या किसी नदी में उसको फेंक दिया जाता है। तो क्या है कुत्ता का मौत क्या है, एक समझिए कि एक लजा लज्जा से पूरा भरा हुआ है, मतलब लज्जाजनक मौत है। वही वही अगर अगर किसी ह्यूमन की मौत होती है तो उस उसका एक उसके पूरे जितना भी उसका एक उसका जो होता है प्रोसेस उसको फॉलो किया जाता है और अच्छे से उसका दाह दाह संस्कार किया जाता है। लेकिन कुत्ते कुत्ता क्या है, कुत्ते का तो वहीं मर गया, कैसे कहीं पड़ा हुआ है और लोगों ने आया उसको उठाया और किसी गड्ढे में डाल दिया या किसी नदी या किसी नहर में फेंक दिया, बस वही है। तो उसको बोलेंगे डाई अ डॉग डेथ, मतलब लज्जाजनक मौत मारना, to die a shameful death. अगला हमारा डाई इन हार्नेस, मतलब अपनी कार्य अवधि के द्वारा मृत्यु होना। आप ड्यूटी कर रहे हैं, ठीक है, अभी तो नहीं, आप मतलब अब अब जब भी ड्यूटी कीजिएगा तो आप जब ड्यूटी करते हैं ना तो उसमें आप देखिएगा कि काम का प्रेशर बहुत अधिक होता है। उसी उसी तरह से अगर किसी व्यक्ति कोई ड्यूटी कर रहा है, कोई कोई दूसरा व्यक्ति ड्यूटी कर रहा हो और काम का प्रेशर काम का प्रेशर अधिक हो तो क्या करता है, कभी कभी काम के प्रेशर से ही वो क्या होता है, मर जाता है, मतलब उसका हार्ट अटैक कर जाता है। प्रेशर इतना बॉस का होता है, बहुत ज़्यादा होता है। तो डाई इन हार्नेस मतलब अपने कार्य अवधि के दौरान मर जाना, वो डाई इन सर्विस। जैसे कोई सोल्जर है, अगर वो अगर वो क्या हुआ, शहीद हो गया तो डाई इन हार्नेस बोलेंगे। डॉग इन the मैंगर मतलब जो दूसरों के सुख का भोग करने नहीं देता है, ठीक है। A person who prevents others from enjoying what he cannot. सोचिए एक तो आपके पास कुछ है नहीं, ठीक है, और दूसरा दूसरा कोई अगर सुखी है तो आप उसको देख के जल रहे हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं डॉग इन अ मैंगर। अगला है डोंकीज ईयर्स, मतलब काफ़ी समय बाद, मतलब डोंकीज ईयर मतलब काफ़ी समय बाद, अ लॉन्ग टाइम। अगला है ड्रॉ अ लाइन, मतलब मर्यादा तय करना, सेट अ लिमिट बोलते हैं ड्रॉ लाइन। जैसे आपने देखा होगा ना, जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे, उनकी माँ माँ उनकी जो उनकी पत्नी कौन थी, सी, सीता माता थी। तो जब वो जब जब आप देखोगे रामायण में जब लक्ष्मण जी जा रहे हैं ना राम जी को खोज रहे, जब राम जी पुकार रहे हैं हे सीते हे लक्ष्मण, जब जा रहे हैं लक्ष्मण जी जा रहे हैं, तो जाने से पहले उन्होंने क्या किया, सीता माता के आश्रम के बाहर एक, एक लक्ष्मण रेखा खींच दी। मतलब क्या, वो मर्यादा क्या किया, उसको बोलते हैं हम लोग ये मर्यादा की रेखा है, और बोले कि जो भी इसको क्रॉस करेगा वो जल के भस्म हो जाएगा। तो क्या किया उन्होंने, एक लाइन ड्रॉ किया चारों तरफ, आश्रम के चारों तरफ, मतलब उन्होंने क्या किया, एक लिमिट तैयार कर दिया, सेट लिमिट, इसके अंदर कोई नहीं जाएगा। और उन्होंने साथ में सीधा सीता माता से भी कहा था कि माता चाहे कुछ भी हो जाए आप इस आश्रम से बाहर नहीं निकलेंगे। लेकिन दोस्तों क्या होनी को कौन टाल सकता है, ठीक है। और देखिए होनी इतनी प्रबल थी कि माता सीता को वहाँ से बाहर आना पड़ा, जब बाहर आई तो रावण को हर ले गया। तो वही बात है, ड्रॉ लाइन मतलब मर्यादा तय करना, सेट लिमिट तय करना। डक आगा है, duck in the thunder storm मतलब व्यथा में, इन अब एक डग है, डक मतलब बत्तख, और वह काफ़ी बड़ा एक तूफान आ रहा है, काफ़ी मतलब भयंकर तूफान है, उसमें पड़ा हुआ है। वो क्या है, उसको डर लग रहा है कि हम कहीं उड़ उड़ के कहीं चल ना जाए, या कहीं या कहीं मेरा बॉडी कहीं जाके लड़ ना जाए। तो क्या है वो मतलब बहुत व्यथा में है, उसे बोलेंगे duck in the thunder storm, मतलब व्यथा में होना। ईगल आई मतलब क्या होता है, तेज नजर डालना। देखिए गरुड़ का देखा ना, ईगल का देखिएगा दोस्तों, उसका आई बहुत तेज होता है और तुरंत इधर देखेगा तुरंत उधर देखेगा, उसका नजर बहुत तेज होता है। और जैसे ही कोई मारने के लिए कोई प्रयास करते हैं तुरंत उड़ जाता है। With a keen eye sight मतलब इसका आँख बहुत तेज हो। अगला हमारा ईट हम्बल पाई मतलब शर्मिंदगी झेलना। To make a humble apology. उसका अगला है ईट वंस वर्ड्स मतलब शब्द वापस लेना। आपने कोई वर्ड बोल दिया तो अगर हम कोई वर्ड बोल दिए तो वापस तो आएगा नहीं, बट वापस हम हम लोग क्या करते हैं, बोले I am sorry, मतलब अपने अपने वर्ड्स को खा लिया, उसको मैंने वापस वापस ले खा लिया, मतलब आपने उस वर्ड्स को वापस ले लिया, बोले शब्द वापस लेना। टेक अ स्टेटमेंट ब्लैक। अगला हमारा एल्बो रूम मतलब काम करने की क्षमता, मतलब आपका अपना रूम है यार, आपका अपना एल्बो है, मतलब जो जितना जितना बीम खींचना उतना बीम खींचिए, कौन रोकने वाला है। आपका आपका मतलब बाजू आपका है, रूम आपका है, तो उसका करते रहिए, मतलब उसे बोलते हैं काम करने की क्षमता, आप जो करना चाहते हो वो कर सकते हैं, सफिशिएंट स्कोप हो काम करने के लिए। नेक्स्ट अगला है इंड इन स्मोक मतलब कोई परिणाम नहीं निकलना। सोचिए आपने कोई बलून और किया या कोई काम कर रहे हैं, उसमें क्या हो गया, या कोई चीज़ आप देखिएगा, कोई चीज़ आकाश में उड़ रही है, बलून आपने आकाश में उड़ाया और पता चला कि वो उसको क्या किया और अचानक स्मोक में गुम हो गया, कोई पता नहीं चला कहाँ गया कहाँ नहीं, मतलब कोई परिणाम नहीं निकला, बलून कहाँ गया कहाँ नहीं गया, कहाँ रह गया, उससे कोई परिणाम निकला, कोई नहीं निकला, उसको बोलेंगे इंड इन स्मोक मतलब कोई परिणाम नहीं निकलना।
तो ऐसा वैसा हमारी लाइफ में होता है दोस्तों, हम ये हम हम काफ़ी मेहनत करते हैं कभी और पता चल, लगातार मेहनत कर रहे हैं तीन साल चार साल, लेकिन आज तक जॉब नहीं लगा, मतलब हमारा जो मेहनत है क्या हो गया, स्मोक में एंड हो गया, मतलब कोई परिणाम नहीं निकला, उसको बोलेंगे इंडियन स्मोक। नेक्स्ट हमारा एस्केप वंस लिप्स, मतलब बोल जाना। एस्केप वंस लिप्स मतलब क्या हो गया, आपने लिप्स, लिप्स को क्या किया, एस्केप कर दिया, मतलब बोल दिए, मतलब बोलना, बोलना आदमी नहीं चाहता लेकिन फिर भी बोल दिए, मतलब एस्केप वंस, आपके लिप्स हो गया, एस्केप कर गया। अगला है फैबियन पॉलिसी, सावधानी, सावधानीपूर्ण मंद गति की नीति, ठीक है, मतलब डेलिबरेट स्लो पॉलिसी क्या बोलेंगे, फेबियन पॉलिसी मतलब स्लो पॉलिसी। तो दोस्तों आज इतना ही पर रहते हैं, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी क्योंकि मैंने इसमें सौ वर्ड्स कराए, लेकिन सौ के साथ सौ ईडियम के साथ मैंने आपको काफ़ी सारे ट्रिक बताई है याद करने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपके सेशन को आज आपने काफ़ी अच्छे से इंजॉय किया होगा, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आपको, आपको, आपको अपने रियल लाइफ से जोड़ के पढ़ा जाए तो आप उसको लंबे समय तक याद रख पाएंगे। और मेरा एक ही मकसद है कि आप इस पर सिलेक्शन अपना इंश्योर कर सकें। तो फिर मिलते हैं कल इसके नेक्स्ट पार्ट में। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगी हो तो इस, इसको इस एक लाइक ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि इससे हमको मोटिवेशन मिलेगा। अगर आपको अंदर से फीलिंग आती है कि यस आज क्लास हमारे, हमारे लिए वास्तव में हेल्पफुल हुआ है, तो इसको लाइक करें और साथ में अगर चैनल पर नए हैं इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार वीडियो आएंगी इस तरह से, तो आप इसको देखिएगा, आप इसको, आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए, ठीक है, अच्छे से, एकदम अच्छे से देखिए, क्योंकि आप जब है ना, आप जब स्टडी जो एंजॉय के साथ करते हैं तो, तो वही आपकी लाइफ को आगे तक लेकर जाएगी। प्रेशर के साथ आप कभी पढ़ाई ना करें, ठीक है, क्योंकि प्रेशर में काम चीज़ें और ख-, और ख़राब हो जाती हैं। तो आप जब भी पढ़ें इंजॉय के साथ पढ़ें, क्योंकि इसी, यही इंजॉय आपको S S C M T S में इस बार सिलेक्शन दिलाएगा, ठीक है। तो और अ-, अगर आप इसको, अ, कोई दोस्त हो आपके साथ हो तो उसको शेयर भी कर सकते हैं कि ये क्लास को वो, वो, वो भी देखे और वो भी आपके साथ साथ सिलेक्शन ले सके। धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए, एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए, अपने माँ बाप का सपना पूरा कीजिए। धन्यवाद।